आगे bahraich से बड़ी खबर है, जहाँ भेड़िए का Exclusive Video आया सामने। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो लगातार महसी गाँव में आतंक जो है वो यहाँ पर भेड़ियों का देखने को मिल रहा है। इस बीच Exclusive Video सामने इन आदमखोर भेड़िए का सामने आया। तो बता दें कि एक झुंड की पहले तस्वीर सामने आई थी, जिनमें से चार भेड़ियों को पकड़ा जा चुका है। दो अभी भी पकड़ से बाहर हैं, जिनको लगातार पकड़ने की कवायद के लिए 25 टीमें धरातल पर जुटी हुई हैं। और अब देखिए Exclusive Video जो है वो आदमखोर भेड़िए का सामने आया। तो देखिए किस तरह से उसकी जो चहलकदमी है वो यहाँ पर नजर आ रही है, वो इस इलाके में किस तरह से सक्रिय और देखते धीरे धीरे जो दायरा है वो दिनों दिन इन आदमखोर भेड़ियों का बढ़ते नजर आ रहा है। तो अन्य इलाकों तक जो है इनका आतंक फैलते हुए अब तक 35 गाँव जो हैं वो इस इनके आतंक से प्रभावित है। और जिस तरह से टीमें धरातल पर जुटी हुई हैं, तो ऐसे में ये जिनकी सूंघने और सुनने की शक्ति काफी ज्यादा होती है, इन्होंने अन्य जो इलाके हैं उनमें भी दायरा बढ़ाया। तो देखिए एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, bahraich से ये तस्वीर है, भेड़िए का ये Exclusive Video जिसमें किस तरह से उसकी सक्रियता, उसकी जो चहलकदमी है वो साफ तौर पर नजर आ रही है। तो देखिए जो जंगल में पानी होता है उस पानी से होकर वो गुजरते हुए आसपास के इलाकों में इनकी दहशत इतनी ज्यादा फैल गई है कि वो आए दिन लोगों को अपना निवाला बना रहे हैं। बीती रात भी एक ढाई साल की बच्ची को निवाला इन आदमखोर भेड़िए की तरफ से, एक बुजुर्ग भी उसमें घायल हुई है जो अस्पताल में भर्ती है। और किस तरह से लगातार इनकी चहलकदमी वहां पर देखी जा रही है उसका ये Exclusive Video आपको हम दिखा रहे हैं। तो लगातार जो टीमें हैं वो उनको पकड़ने की कवायद में जुटी हैं, लेकिन ये चुनौती कहीं ना कहीं टीम के सामने एक कड़ी हो गई है। हालाँकि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उनके इलाके में जब ये चहलकदमी देखी गई तो इत्तला टीम को की गई, लेकिन टीम ने कहा कि वीडियो बनाकर आप हमें भेजें। तो ऐसे में हीला हवाले की बात भी सामने आ रही है टीम पर। लेकिन ये देखिए Exclusive Video आपको हम दिखा रहे हैं bahraich से, जहाँ पर किस तरह से ये आदमखोर भेड़िया अपनी चहलकदमी करते हुए अपनी सक्रियता यहाँ पर उसकी जो साफ तौर पर दिखाई दे रही है। तो भेड़िया का Exclusive Video News State पर सबसे पहले आपको हम दिखा रहे हैं। तो bahraich के महसी गाँव समेत 35 गाँव इन आदमखोर भेड़ियों के आतंक से इस वक्त प्रभावित है। लोग खौफजदा है, रतजगा कर रहे हैं और ऐसे में लोग घरों में कैद होने को मजबूर हैं। और किस तरह से वो इस इलाके में सक्रिय नजर आ रहे हैं, उनकी चहलकदमी दिखाई पड़ रही है, वो आप तस्वीर में देख सकते हैं। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं bahraich से, किस तरह से यहाँ पर आतंक जो है वो देखा जा रहा है। महसी इलाके में भेड़िए के हमले से एक बच्चे की मौत हुई। महसी इलाके में साठ साल की महिला पर भी हमला बोला, जिसमें वो गंभीर रूप से घायल हो गई। तो बता दें कि कमरे में सो रही महिला को घसीट कर ले जाने की कोशिश आदमखोर भेड़िए की तरफ से की गई थी, लेकिन गनीमत ये रही कि बुजुर्ग महिला की जान बच गई, लेकिन एक बच्चे की मौत हो गई। ऐसे में अब लोगों में आक्रोश जो है वो बढ़ता नजर आ रहा है, असुरक्षा का भाव है। जिस तरह से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं, जिस तरह से घटनाएं सामने आ रही हैं, तो उनका जो गुस्सा है वो लाजमी हो जाता है। लेकिन ये आदमखोर भेड़िए टीम के सामने भी लगातार चुनौती पेश करते नजर आ रहे हैं। तो bahraich में भेड़िए के सक्रियता की ये तस्वीर सामने आई, जिसकी एक्सक्लूसिव तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। किस तरह से यहां पर जो आतंक है वो यहां पर देखने को मिल रहा है। तो Exclusive Video में आपको इन आदमखोर भेड़िए की चहलकदमी साफ तौर पर नजर आ रही होगी। तो bahraich में भेड़ियों का आतंक लगातार जारी है, जिसकी ये तस्वीर तो वन विभाग की तमाम कोशिशों के बावजूद भेड़ियों के हमले लगातार जारी है और किस तरह, किस तरह से उनकी जो सक्रियता है इन इलाकों में देखने को मिल रही है, इस एक्सक्लूसिव तस्वीर के जरिए आप देख सकते हैं। और इस जानवर की ये खासियत होती है कि इसकी सुनने की और सूंघने की जो शक्ति है, उस क्षमता है, वो काफी ज्यादा होती है। यही वजह है कि जो इक्विपमेंट यूज किए जा रहे हैं इनको पकड़ने के लिए, वो उससे सतर्क हो चुके हैं और यही वजह है कि वो अब अन्य इलाकों में भी अपना दायरा बढ़ाते नजर आ रहे हैं। तो यही वजह है कि बीती रात दोबारा से आदमखोर भेड़ियों का यह आतंक देखा गया। गांव वालों पर हमला किया है, जिसमें एक बच्ची और बुजुर्ग पर यह हमला बोला गया है। बच्ची की मौत हो गई और बुजुर्ग महिला घायल है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तो लगातार वन विभाग की जो टीम है भेड़ियों को ट्रेस करने के लिए ड्रोन का जो है वो यहां पर सहारा ले रही है, लेकिन अलग-अलग गांव में भेड़िए घूम रहे हैं, इससे टीम को इन्हें पकड़ने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो देखिए एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको टीवी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। तो bahraich के बरबीघा हरदी थाना क्षेत्र के साथ वर्षीय हमने देखा था कि आपको बता दें कि जिस तरह से लगातार इन आदमखोर भेड़ियों का आतंक जारी है, सात साल बच्चे को भी यहां पर उस पर हमला बोलते नजर आए थे, लेकिन।